नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel INFO ACADEMY पर। और आज की इस वीडियो में आप जानेंगे एक भर्ती के नए नोटिफिकेशन के बारे में। यह भर्ती का नया नोटिफिकेशन Mishra Dhatu Nigam Ltd Hyderabad के द्वारा जारी किया गया है और इस भर्ती के लिए ऑनलाइन एप्लीकेशंस ही इनवाइट की गई हैं। इसके इस एडवर्टाइजमेंट में बहुत सारे ITI, जिन कैंडिडेट्स ने ITI कर रखी हैं, Diploma या इंजीनियरिंग में Diploma कर रखा है, उन सभी कैंडिडेट्स के लिए बहुत सारी वैकेंसीज़ हैं। आगे की वीडियो में आप देखेंगे कि कौन-कौन सी ट्रेड्स के लिए कितनी कितनी वैकेंसीज़ हैं। आगे की वीडियो में आप ये सार सब जानकारी आप प्राप्त करेंगे। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको जॉब के नए नए नोटिफिकेशन आपको इस चैनल पर प्राप्त होते रहें। आगे की वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं कौन-कौन से पद एडवर्टाइजमेंट किए गए हैं। सबसे पहला पद है मैकेनिकल का और एक वैकेंसी है। पिकलिंग का भी तीन पद हैं, लैब टेक्नीशियन के दो पद हैं, एनडीटी के छः पद हैं, एमएलटी का एक पद है और सिविल इंजीनियरिंग के दो पद हैं। Walking Roller Hearth Furnace Operator के लिए एक पद है, Hot Cold Leveller Operator के एक पद हैं, Junior Assistant के दस पद हैं और Junior Security Inspector के छः पद हैं। ये वेज ग्रुप चार की वैकेंसीज हैं और सभी के लिए जो एनुअल पैकेज की बात कही गई है वो 4.7 लाख सालाना आपकी सैलरी होगी और जो रिजर्वेशन का बेनिफिट है वो भी आपको रिजर्वेशन के कॉलम में आपको दिखाई पड़ रहा होगा और कम से कम 18 से 35 वर्ष के बीच के जो कैंडिडेट हैं वो इन पदों के लिए अप्लाई कर पाएंगे। इसी प्रकार वेज ग्रुप टू की जो वैकेंसीज हैं जो कि आपकी वीडियो स्क्रीन पर अब आपको पॉइंट नंबर 11 से आपको दिखाई पड़ रही होगी, ये वैकेंसीज फीटर कटिंग मैकेनिक का एक पद है, इलेक्ट्रिकल का छः, टर्नर के दो, ऑपरेशन और मेंटेनेंस के लिए तीन, फीटर के सात, डीजल मैकेनिक का एक, ऑटो इलेक्ट्रीशियन का एक, एनडीटी Operator का चार पद हैं और Crane Operator के एक पद है और Operator हाइड्रोलिकल प्रेस के लिए एक पद है। और इसी प्रकार ये जो पद हैं ये वेज ग्रुप टू के वैकेंसीज हैं 11 से लेकर 21 पॉइंट पर जो दी गई हैं और रिजर्वेशन का विवरण भी आपको अगले पॉइंट में आपको दिखाई पड़ रहा होगा। और एनुअल पैकेज की बात करें 4.3 लाख एनुअल आपको पैकेज मिलेगा। 18 से 30 वर्ष के बीच के जो कैंडिडेट हैं वो अप्लाई कर पाएंगे इन पदों के लिए। आगे वेज ग्रुप एक की जो वैकेंसी है 22 से लेकर 23 पॉइंट पर दी गई है, जिसमें Charger Operator की एक वैकेंसी, Refractory Mason की दो वैकेंसी है और इसमें 4.1 लाख का एनुअल आपका पैकेज रहेगा और कैटेगरी विवरण भी आपको रिजर्वेशन के कॉलम में आपको दिखाई पड़ रहा होगा। 18 से 30 व 18 से 35 वर्ष के बीच के जो कैंडिडेट हैं वो अप्लाई कर पाएंगे। इसी प्रकार क्वालिफिकेशन का विवरण भी आपकी स्क्रीन पर आपको दिखाई पड़ रहा होगा। मैकेनिकल जो सीनियर ऑपरेटिव ट्रेनिंग है जो कि पॉइंट नंबर एक पर था, उसके लिए 60% अंकों के साथ आपको Diploma इन मैकेनिकल इंजीनियरिंग और दो वर्ष के अनुभव के साथ आप अप्लाई कर सकते हैं।
और इसी प्रकार पॉइंट नंबर दो पर सीनियर ऑपरेटिव ट्रेनिंग के लिए पिकलिंग के लिए वेज फोर की वैकेंसी है। इसमें भी साठ प्रतिशत अंकों के साथ Diploma इन केमिकल इंजीनियरिंग और दो वर्ष के अनुभव के साथ आप अप्लाई कर सकते हैं। और पॉइंट नंबर तीन पर senior operative training lab technician के कुल दो पद दो पद हैं, जिसके लिए आप साठ प्रतिशत अंकों के साथ बी एस सी केमिस्ट्री और फिजिक्स के साथ आपने यदि कर रखी है या साठ प्रतिशत अंकों के साथ आपने Diploma इंजीनियरिंग इंजीनियरिंग मेटरोलॉजी और दो वर्ष के रेलेवेंट पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस के साथ यदि आपकी क्वालिफिकेशन है तभी आप अप्लाई कर पाएंगे। N D T N D T operator के लिए भी साठ प्रतिशत अंकों के साथ बीएससी या diploma in engineering with N D T test level three की जो क्वालिफिकेशन है वो आपके पास होनी चाहिए, तभी इन पदों के लिए अप्लाई कर पाएंगे। ये वेज टू जो वेज टू फोर की वैकेंसीज हैं उन सभी के लिए Diploma किया होना आपको चाहिए संबंधित ट्रेड में, जैसे सिविल के लिए सिविल इंजीनियरिंग का Diploma और इसी प्रकार अलग अलग ट्रेड्स के लिए आपको Diploma आपने कर रखा होना चाहिए। और इसी प्रकार आगे बात करते हैं जो वेज टू की वैकेंसीज़ हैं, जैसे जूनियर ऑपरेटिव ट्रेनिंग फीटर के लिए एस टेंथ किसी भी recognized board से प्लस ITI फीटर और सात ईयर का qualification experience in maintenance of cutting machine lathes में। इसी प्रकार इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिकल के लिए भी दसवीं कक्षा प्लस ITI इलेक्ट्रिकल में, टर्नर के लिए दसवीं कक्षा प्लस ITI टर्नर में, ऑपरेटिव ऑपरेशन एंड मेंटेनेंस के लिए भी आपको ITI फीटर में प्लस दसवीं कक्षा किसी भी recognized board से। इसी प्रकार विभिन्न ट्रेड्स की जो वैकेंसी है संबंधित ट्रेड में दसवीं कक्षा के साथ संबंधित ट्रेड में जैसे fitter, diesel mechanic, auto electric electrician, N D N D T operator इत्यादि का आपके पास Diploma होना चाहिए, तभी आप इन पदों के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के लिए आपको केवल ऑनलाइन एप्लीकेशन ही सबमिट करनी पड़ेगी और ऑनलाइन सबमिट करने के बाद आपका जो Selection Process रहेगा, Education Qualification के आपको पंद्रह Marks मिलेंगे, एक्सपीरियंस के भी आपको पंद्रह Marks मिलेंगे और रिटन टेस्ट आपका सत्तर Marks का होगा। और इसके बाद आपको ट्रेड टेस्ट भी आपका कंडक्ट किया जाएगा जो जो क्वालिफाइंग इन नेचर होगा, यानी कि पास या फेल आपका होगा। और दस कुल मिलाकर सौ अंकों का आपका इस प्रकार से एक Selection Process का एक प्रोसेस रहेगा, जिसमें आपको क्वालिफिकेशन के पंद्रह, एक्सपीरियंस के भी पंद्रह और रिटन टेस्ट के सत्तर Marks का आपका रिटन टेस्ट होगा। इन सभी पदों के लिए आप केवल ऑनलाइन एप्लीकेशन ही सबमिट कर सकते हैं। ऑनलाइन एप्लीकेशन सबमिट करने की जो अंतिम तारीख है इस advertisement के पॉइंट नंबर छः पर दर्शाई गई है। ऑनलाइन एप्लीकेशन की जो आखिरी तारीख है वो 18 September 2021 तक ही आप अप्लाई कर सकते हैं और ये वैकेंसी 4 September से लेकर 18 September के मध्य में ही आप इन पदों के लिए ऑनलाइन एप्लीकेशन सबमिट कर सकते हैं। एक जो महत्वपूर्ण इन्फॉर्मेशन दी गई है पॉइंट नंबर चौदह पर, जो ऑफिशियल जो वेबसाइट है W W W dot Midhani dash India dot I N पर जाकर आप अपनी एप्लीकेशन सबमिट कर सकते हैं और आपको हार्ड कॉपी सबमिट करने की ज़रूरत नहीं है। हार्ड कॉपी आपको सबमिट करने की ज़रूरत नहीं है। और जो कैंडिडेट इन पदों के लिए अप्लाई करना चाहते हैं उन्हें सौ रुपये प्रति Application Fee के रूप में आपको पेमेंट करनी पड़ेगी। और जो candidate S C S T handicapped हैं और एक्सर्विसमैन category से हैं उन्हें किसी भी प्रकार की Application Fee के रूप में कोई फ़ीस नहीं पेमेंट करनी है। आज की वीडियो में बस इतनी ही इन्फॉर्मेशन। मिलते हैं एक नई वीडियो में नई भर्ती की जानकारी के साथ। तब तक के लिए आपको नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। और आप चैनल पर बने रहें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।